नमस्कार दोस्तों, मैं रेनू शर्मा स्वागत करती हूं आपका हमारे YouTube channel APC academy में। हम डिस्कस कर रहे हैं हिमाचल के वीकली CURRENT AFFAIR की सीरीज़ को और यह रहेगा अगस्त मंथ का सेकंड पार्ट। इससे पहले हमने फर्स्ट पार्ट को डिस्कस किया है। अगर आपने हमारी PREVIOUS VIDEO को चेक नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप वीडियो चेक कर सकते हैं। तो डिस्कस करते हैं आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में कौन सा राज्य अब अद्भुत प्रोजेक्ट उड़ीसा की तर्ज पर चलेगा? हमारे पास ऑप्शन रहेगी पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और इनमें से कोई नहीं। अगर बात करें राइट ऑप्शन की तो राइट ऑप्शन है हमारे पास हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में जो है वो उड़ीसा की तर्ज के ऊपर जो है वो अद्भुत प्रोजेक्ट जो है वो शुरू किया जा रहा है। इस प्रोजेक्ट के तहत जो है वो हिमाचल में कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट होंगे जहाँ पे जो है वो पानी जो है वो 24 घंटे चलेगा, पूरा दिन जो है वो पानी मिलेगा। तो बात करें तो हिमाचल में कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट रहेंगी या कितने ज़िले हैं जहाँ जो इस प्रोजेक्ट के अंडर लाए जाएंगे। तो हिमाचल प्रदेश में 9 जिलों में प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई है। इसी के साथ बात करें हिमाचल प्रदेश में अमृत मिशन के तहत 17 प्रोजेक्ट लॉन्च किए गए हैं और इनके लिए खर्चा रहेगा दो सौ अट्ठावन करोड़ रुपए जो है वो बजट रखा गया है। इस प्रोजेक्ट में हिमाचल के 3 जिलों को शामिल नहीं किया गया है। वो कौन-कौन से हैं? लाहौल स्पीति और किन्नौर, जहां पे सबसे कम पॉपुलेशन है, वो 2 डिस्ट्रिक्ट जो है इसमें ऐड नहीं किए गए हैं। इसी के साथ बात करें तो आपका जो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट है वो भी इसके मापदंडों को पूरा नहीं कर पाया है, जिसकी वजह से बिलासपुर वाली डिस्ट्रिक्ट में भी जो है वो ये वाला प्रोजेक्ट शुरू नहीं किया जाएगा। तो हिमाचल में बात करें तो 3 डिस्ट्रिक्ट होगी, बाकी आपकी 9 डिस्ट्रिक्ट में जो है ये वाला प्रोजेक्ट शुरू किया जा चुका है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले आपके लिए इन्फॉर्मेशन है, हमारी एकेडमी में जो है वो न्यू बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, पटवारी का, HP TET का और साथ में बात करें HP POLICE का। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो नीचे दिए गए नंबर के ऊपर हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। तो डिस्कस करते हैं अपना क्वेश्चंस। हाल ही में किस अस्पताल को उभरते राष्ट्रीय प्रत्यारोपण और अंग पुनर्प्राप्ति केंद्र पुरस्कार के लिए पूरे भारत में सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार से नवाजा गया है? हमारे पास ऑप्शन रहेगा Tanda medical college, IGMC, AIIMS Bilaspur और इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन की बात करें तो हमारे पास राइट ऑप्शन है टांडा मेडिकल कॉलेज। इसको पूरे भारत में जो है वो सबसे अच्छा माना गया है, अभी इसको अवार्ड प्राप्त हुआ है। हिमाचल प्रदेश पर्यटन विकास बोर्ड के जो चेयरमैन हैं और नगरोटा बगवां के जो विधायक हैं रघुवीर सिंह बाली, उनको जो है ये पुरस्कार प्राप्त हुआ है। और इसी के साथ बात करें प्रदेश के 6 जिले चंबा, मंडी, ऊना, हमीरपुर, कुल्लू में जो है वो 15 लाख की आबादी है और यह सबसे बड़ा जिला जो आपका सबसे ज़्यादा आबादी वाला डिस्ट्रिक्ट है वो हमारा कांगड़ा रहेगा। और वहाँ पे जो है वो जो आपका टांडा मेडिकल कॉलेज है वहाँ पे ये सुविधा प्राप्त की प्रदान की गई है कि मरीजों की किडनी का जो है वो ट्रांसप्लांट किया जाए और यहाँ इसकी वजह से जो है वो टांडा मेडिकल कॉलेज को ये अवार्ड भी प्राप्त हुआ है। तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
हाल ही में शिमला में कितने करोड़ की लागत से 13.79 किलोमीटर और दुनिया का दूसरा सबसे लंबा रज्जू मार्ग बनाया जा रहा है? अगर बात करें हिमाचल में दुनिया का सबसे बड़ा रज्जू मार्ग बनेगा दूसरे नंबर पे, तो यहाँ पे कितने करोड़ की लागत रखी गई है? तो हमारे पास है 1731.40 करोड़, 1732.40 करोड़ और 1733.40 करोड़ और 1734.40 करोड़ रुपए। तो राइट ऑप्शन है हमारे पास 1734.40 करोड़ जो है वो इसके लिए लागत रखी गई है, जो दुनिया का दूसरा सबसे लंबा रज्जू मार्ग बनेगा और ये 13.79 किलोमीटर का बनेगा। इसी के साथ बात करें तो ये आपका तारा देवी मंदिर के पास से बनाया जाएगा और काफ़ी लंबा होगा। और दुनिया का जो सबसे लंबा रज्जू मार्ग है वो बोलीविया में है, इसको भी आपने ध्यान में रखना है। और इसकी लेंथ है 32 किलोमीटर, तो हिमाचल में दूसरे नंबर का बनेगा तो 13.79 किलोमीटर का बनेगा, इसके लिए बजट रखा गया है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में हिमाचल सरकार ने पूर्व मुख्य सचिव और मुख्यमंत्री के प्रधान सलाहकार राम सुभग सिंह को कितने साल का कार्यकाल और दिया है? इनके कार्यकाल को बढ़ाया गया है, तो इनका कार्यकाल कितने टाइम और इंक्रीज किया गया है? One time, two time, three time या फोर टाइम, मतलब कितने साल के लिए? तो हमारे पास राइट ऑप्शन रहेगा 1 ईयर के लिए। इनके कार्यकाल को एक साल के लिए बढ़ाया गया है। इसी के साथ बात करें 1993 बैच के आईएएस अधिकारी के के पंत प्रधान सलाहकार और निशा सिंह और बिजली बोर्ड के अध्यक्ष संजय गुप्ता और सचिव प्रमोद सक्सेना के बाद वरिष्ठता में बात करें तो ये चौथे नंबर के जो हैं वो अधिकारी माने जाते हैं। निशा सिंह और संजय गुप्ता को सुपरसीड कर प्रमोद सक्सेना को सरकार ने मुख्य सचिव नियुक्त किया है और इसी के साथ के के पंत प्रदेश सरकार में मुख्य सचिव के बाद वरिष्ठता में दूसरे नंबर पे आए हैं, तो इनके कार्यकाल को अभी बढ़ाया गया है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में राज्य सरकार कौन से स्थान पर मेडिकल डिवाइस पार्क बनाएगी? हमारे पास ऑप्शन रहेगा शिमला में, नादौन में, नालागढ़ में और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे कहाँ पे बनेगा? तो इसका राइट ऑप्शन है हमारे पास नालागढ़, जो सोलन डिस्ट्रिक्ट में है, वहाँ पे बनाया जाएगा मेडिकल डिवाइस। राज्य सरकार ने अब इस परियोजना के लिए जो है वो 74.95 करोड़ रुपए जो है वो जारी किए हैं। ये कुछ बजट दिया है और इसमें बात करें तो मेडिकल डिवाइस जो है वो इसकी आधारशिला रखी गई है। पुनर्योजना के पुनर्गठन के लिए जो है वो 25% भूमि का जो है वो चयन भी किया गया है। चिकित्सा उपकरणों को उद्योग के लिए जो है वो 75 भूमि चयनित की जा चुकी है। इसी के साथ बात करें तो यहाँ पे 350 करोड़ रुपए की लागत से 265 एकड़ भूमि पर बनाने बनने जा रहा है ये वाला जो पार्क, डिवाइस पार्क, उसकी आधारशिला जो है वो हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा रखी गई थी, 2022 में रखी गई थी और तब से इसका जो बजट है वो प्रॉपर पूरा नहीं हो रहा था। तो इसके लिए 100 करोड़ रुपए के बजट का अनुदान की घोषणा की गई थी, लेकिन अभी तक जो है वो 100 में से सिर्फ 30 करोड़ रुपए ही हमें प्राप्त हुए हैं। तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में खबरों में रही कुरपन खड्ड पेयजल परियोजना किस जिले में स्थित है? अभी आपने देखा हिमाचल में पीछे जैसे बा, भारी बारिश हुई जिसके कारण जो है वो दो तीन चार जगह पे बादल फटे हैं, उसके कारण जो है वो कुरपन खड्ड जो है वो चर्चा में आई थी। तो हमारे पास ऑप्शन है शिमला, किन्नौर, चंबा और इनमें से कोई नहीं। तो ये वाली जो कुरपन खड्ड है ये है हमारी डिस्ट्रिक्ट शिमला में पड़ती है और ये ट्रिब्यूटरी मानी जाती है सतलुज की ही। बादल फटने से जो बागी पुल है, मतियाना है और कुमार सेन सैंज और जो आपका कुरपन खड्ड है, यहाँ पे जो जल शक्ति विभाग परियोजनाएं हैं उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था। अभी आपने सुना कुल्लू में भी बादल फटा था, शिमला में भी, रामपुर के साथ समेज वाला गांव जो है वो पूरा का पूरा बह गया था। तो ये वाली जो आपकी परियोजना है ये कुरपन खड्ड जल जो शक्ति विभाग है वो बह गया था, जिसकी वजह से ये चर्चा में आया था। और हमारे जो उप मुख्यमंत्री हैं मुकेश अग्निहोत्री, उन्होंने वहां पे जाके दौरा किया था, जिसके कारण वहां पे काफ़ी नुकसान हुआ है। तो इसका नुकसान बताया जाता है 315 करोड़ रुपए यहाँ पे खर्च किए जाएंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। लोगों तक पहुंचने और उनकी शिकायतों का समाधान करने के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार के महत्वाकांक्षी कार्यक्रम का क्या नाम है? हमारे पास ऑप्शन है घर घर सरकार, जनता की सरकार, सरकार गांव के द्वार और सरकार लोगों के द्वार। हमारे पास जो राइट ऑप्शन रहेगा इसका वो रहेगा सरकार गांव के द्वार। इस योजना को जो है वो हिमाचल सरकार के द्वारा शुरू किया गया है ताकि लोगों के साथ जुड़ा जा सके, लोगों की शिकायतों को सुना जा सके और उनका समाधान किया जा सके। हमारे मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने जो है वो गृह अपने विधानसभा क्षेत्र जो नौदौन है वहाँ पे एक गोसाई पंचायत में एक वहाँ पे उन्होंने आयोजन रखा था जिसमें इस परियोजना को शुरू किया था। ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री हैं हिमाचल में, उनका नाम है अनिरुद्ध सिंह। और स्वास्थ्य मंत्री हैं हमारे कर्नल धनीराम शांडिल। ये अलग-अलग क्षेत्रों में गए थे और इन्होंने वहां से अलग-अलग क्षेत्रों में, जैसे सोलन में, कुल्लू में, जैसे कुल्लू में अनिरुद्ध सिंह ने किया, सोलन में धनीराम शांडिल ने किया, इस योजना को शुरू किया है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हिमाचल प्रदेश में महिला कुक सह सहायक को कितने दिनों का मातृत्व अवकाश दिया जाएगा? हमारे पास ऑप्शन रहेगी 120 डेज, 160 डेज और 180 डेज और 190 डेज। तो कितने दिन का दिया जाएगा? तो राइट ऑप्शन रहेगा हमारे पास 180 डेज।
कुक कम हेल्पर की को मातृत्व लाभ अधिनियम 1962 के तहत जो है वो 180 दिन का अवकाश देने की घोषणा की गई है। ये निर्णय लिया गया था, अब ये फाइनल हो गया है कि 180 डेज़ के उनको लीव दी जाएगी। और शिक्षा विभाग में कार्यरत जो महिलाएं हैं वो हैं आपकी सत्रह हज़ार आठ सौ उनव्वे जिनको इनका लाभ प्राप्त होगा और अभी तक इससे 1.36 लाख कर्मचारियों को और भी लाभ प्राप्त होगा जो अदर डिपार्टमेंट में काम कर रही हैं। तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में खबरों में रही हिम केयर योजना कब शुरू की गई थी? अभी चर्चा में आई क्योंकि हिम केयर योजना को हिमाचल में जो है वो बंद करने की बात हो रही है कि जो हमारे हॉस्पिटल हैं उनमें हिम केयर जो कार्ड बना है वो नहीं चलेगा, इसको बंद किया जाएगा। तो अगर बात करें कि हिम केयर योजना को शुरू कब किया गया था, 2016, 2017, 2019 और 2020। तो इस क्वेश्चन का जो हमारे पास राइट ऑप्शन रहेगा वो है 2019। 2019 में जयराम ठाकुर की सरकार थी जब इस योजना को शुरू किया गया था। आयुष्मान भारत जो हमारी सेंटर की योजना है जिसमें जो है वो 5 लाख तक का जो है वो फ्री में इलाज किया जाता है, उसी की तर्ज के ऊपर हिमाचल में हिम केयर योजना को शुरू किया गया था। इसमें भी जो है वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जो है वो 5 लाख तक का फ्री में इलाज होता है, उससे ज़्यादा होगा तब पैसा लगेगा, अगर 5 लाख से कम है तो वो फ्री में दिया जाए। तो इसको अब बंद करने की बात हुई थी तो 2019 में इसको शुरू किया गया था। तो 1 जनवरी 2019 को स्टार्ट की गई थी और काफ़ी सारे लोग जो हैं वो इससे लाभान्वित भी हुए हैं। तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कुंजड़ी मल्हार गीत निम्नलिखित में से किस जिले से संबंधित है? हमारे पास ऑप्शन है कांगड़ा, चंबा, शिमला और मंडी। अगर बात करें कुंजड़ी मल्हार गीत है जो है वो हमारे चंबा डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है, क्योंकि अभी हाल ही में हमारा मिंजर का मेला संपन्न हुआ, जो चंबा डिस्ट्रिक्ट में मिंजर का मेला अंतर्राष्ट्रीय स्तर का मेला था, उसके बाद जो है वो ये चर्चा में आया था, तो चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। इसी के साथ बात करें तो चंबा के कुछ फेमस वाले वहाँ पे गायक हैं जिनके लिए ये माना जाता है, तो स्वर्गीय प्रेम सिंह की देन मानी जाती है जो ये वाला फेमस गीत था। और इसके साथ ही बात करें अजीत, अजीत जो भट्ट थे उन्होंने जो हमारा वहाँ पे लोक गीतों का है कुंजड़ू मल्हार, घुरई, होरी और बसंत लोक गीतों को उनके द्वारा गाया गया था। 2014 में उन्होंने traditional artist of the year पुरस्कार भी प्राप्त किया था अजीत भट्ट ने। इसी के साथ 2015 में हिमाचल श्री श्रेष्ठ कलाकारों के पुरस्कार में भी उनको सम्मानित किया गया था। तो ये आपने ध्यान रखना है, चंबा का फेमस वाला लोकगीत है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपके लिए पिछली वीडियो का प्रश्न। हाल ही में किस जिले की ललिता लीलावंती को हथकरघा में राष्ट्रीय पुरस्कार मिलेगा? हमारे पास ऑप्शन है कुल्लू, बिलासपुर, हमीरपुर और इनमें से कोई नहीं। तो जो राइट ऑप्शन होगा उसको आप कमेंट बॉक्स में टाइप करेंगे। ये था हमारा आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.